Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात्र दो से तीन चीज़ों से बनने वाला एकदम नया और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता। ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने के साथ बिल्कुल ऑयल फ्री होगा। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर ले। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस चटपटे से नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए आज हम इस्तेमाल करेंगे चावल का आटा। तो यहाँ पर हमने एक कप जितना चावल का आटा लिया है। तो यहाँ पर आटे को हमने अच्छे से छान लिया है। तो देखिए कुछ इस तरह का महीन आटा आपको इस्तेमाल करना है, बहुत ज़्यादा मोटा आटा आपको नहीं लेना है। तो अब हम एक बोल में अपने आटे को ट्रांसफ़र कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह पर महीन वाली सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सूजी को आपको थोड़ा सा पीस लेना होगा। तो अब हम आटे में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन डाइजेशन के लिए अच्छी होती है और नाश्ते में इसका टेस्ट भी अच्छा आता है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे गर्म पानी। तो गर्म पानी का ही इस्तेमाल करना है, इससे हमारा जो आटा होगा वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। तो धीरे धीरे करके पानी डालते जाएंगे और अपने आटे को हम बांधते जाएंगे। तो यहाँ पर आटे को आपको थोड़ा सा सॉफ्ट ही लगाना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं तकरीबन आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी हमें लगा है इस आटे को लगाने में। और क्योंकि ये चावल का आटा है तो ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा, इसे गूंदने के बाद ये थोड़ा सा और हार्ड हो जाएगा, तो इसलिए हम इसे सॉफ्ट ही लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये सॉफ्ट सा आटा बनकर रेडी हो चुका है। तो अब इस आटे को हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो जब तक हमारा आटा रेस्ट कर रहा है तब तक की अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते के लिए हम इस्तेमाल करेंगे प्याज। तो यहाँ पर हमने तीन से चार प्याज को अच्छे से पील करके कट कर लिया है। इसके बाद इस तरह के चॉपर में हम अपने प्याज को इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके इसमें ऐड करेंगे ताकि ये अच्छे से चॉप हो जाए। तो सारी प्याज को अब हमने इसमें ऐड कर दिया है। तो अब फटाफट से इसे हम चॉप कर लेंगे। तो बस एक से दो मिनट ही लगेंगे आपको इसे चॉप करने में। तो फटाफट से चॉप हो जाता है। अगर आपके पास इस तरह का चॉपर नहीं है तो आप नाइफ़ की हेल्प से भी इसे कट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी प्याज रेडी हो चुकी है। तो अब फटाफट से चलेंगे अपनी गैस की तरफ। तो फ्रेंड, अब अपने हम स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक पैन में डालेंगे थोड़ा सा दो छोटे चम्मच के करीब तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। जीरे को हम अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच के करीब अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट। तो अब इस पेस्ट को हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि पेस्ट का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो बस अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपनी चॉप की हुई प्याज। तो देखिए यहाँ पर हमारा पेस्ट काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। तो अब फटाफट से अपनी चॉप की हुई प्याज को हम इसमें ऐड करेंगे और इसे डालकर भी हम इसे अच्छे से भूनेंगे। तो प्याज को आपको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भूनना है ताकि इसका भी कच्चापन निकल जाए। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह पर पत्ता गोभी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक पकाना है, इसे आपको बहुत ज़्यादा देर तक भूनना नहीं है। तो जैसे ही हमारी प्याज सॉफ्ट हो जाएगी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर। कलर के लिए हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच जितना।
तो अब इन मसालों को आपस में मिक्स करते हुए हम इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि ये अच्छे से भुन जाए और इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आने लगे मसालों का। तो बस अच्छे से मीडियम फ्लेम पर इन्हें भूनना है जब तक कि मसालों से अच्छे से खुशबू नहीं आने लगती। तो दो से तीन मिनट हमने इसे अच्छे से भून लिया है और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ड्राई हो चुकी है हमारी प्याज, इसके अंदर बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना गरम मसाला पाउडर, साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया। तो अब अपनी स्टफिंग को थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप इसकी जगह पर अमचूर पाउडर या फिर चाट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे डालने से हमारे प्याज का जो मीठापन है वो निकल जाएगा और हमारी स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनेगी। तो सारी चीज़ों को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी स्टफिंग रेडी हो चुकी है। तो अब अपनी गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक कि अपने हम नाश्ते की अगली प्रिपरेशन कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इस तरह का एक इडली स्टैंड ले लेंगे। तो अब फटाफट से इसे हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे क्योंकि अपने नाश्ते को हम स्टीम करके बनाएंगे ताकि इसमें हमारा जो नाश्ता है वो बिल्कुल भी चिपके नहीं, इसलिए हम इसे अच्छे से ग्रीस करेंगे। उसके बाद अपने तैयार किए हुए डो को हम इस तरह से थोड़े से अमाउंट में लेंगे और इसे हम इस तरह से पतली सी रोटी का शेप देंगे। तो बस इस स्टेप को आपको बहुत ही केयरफुली और बहुत ही हल्के हाथों से करना है क्योंकि हमारा जो चावल का आटा है वो बहुत जल्दी फट जाता है। तो इस तरह से हम इसे इडली मेकर में अच्छे से सेट करेंगे। तो इसी तरह से आपको सारे खाने में इसे अच्छे से सेट कर लेना है। तो चलिए फटाफट से इसे हम सेट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे सारे खानों में अच्छे से सेट कर लिया है। तो अब फटाफट से इस पर हम अपनी स्टफिंग को फिल कर देंगे जो हमने बना कर रखी थी। तो बस एक से डेढ़ चम्मच के करीब स्टफिंग को आपको इसके बीच बीच में रखना है, बहुत ज़्यादा साइड में नहीं रखना है। तो यहाँ पर हमने सारे खानों में स्टफिंग को अच्छे से फिल कर दिया है। इसके बाद हमने सेम इस तरह से लोइयाँ तैयार कर ली हैं और फिर से हम इस तरह की एक फ्लैट सी रोटी बनाकर इसे हम अच्छे से कवर कर देंगे। तो देखिए इस तरह से आपको इसे बहुत ही हल्के हाथों से अच्छे से कवर कर देना है। मेक श्योर कीजिएगा जो स्टफिंग है वो बिल्कुल भी बाहर नहीं आए। तो इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को हम अच्छे से कवर कर देंगे। तो फ्रेंड हमने अपने सारे नाश्ते को अच्छे से शेप दे दिया है। तो अब फटाफट से इसे हम स्टीमर में डाल देंगे स्टीम होने के लिए। यहाँ पर हमने ऑलरेडी स्टीमर को तैयार करके रखा था। तो अब इसमें हम फटाफट से इसमें ऐड करेंगे और तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे अच्छे से स्टीम करेंगे क्योंकि हमने अपने चावल के डो को गर्म पानी से गूंथा था, तो इसलिए आपको इसे बहुत ज़्यादा देर तक स्टीम करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फटाफट से इसे हम स्टीम होने देते हैं। तो फ्रेंड 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। तो अब अपने नाश्ते को हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुका है। स्टीम होने के बाद ये देखिए थोड़ा सा फूलने लगता है और इसका साइज़ भी थोड़ा सा डबल हो जाता है। तो अब अपनी गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छे से ठंडा हो चुका है। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाता है तो खुद ब खुद निकल जाता है, बिल्कुल भी प्रेशर लगाने की ज़रूरत नहीं है और इसमें बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी किसी तरह से चिपकता नहीं है ये। और ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि हम इसमें किसी भी तरह के ऑयल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने सारे नाश्ते को अच्छे से बना कर रख लिया है। तो अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे ताकि ये खाने में और भी ज़्यादा चटपटी लगे। यहाँ पर हमारा ये हेल्दी और चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। आप चाहें तो इसे किसी भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे टमाटर की चटनी के साथ भी खा सकते हैं या फिर ग्रीन चटनी के साथ भी ले सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है। तो चलिए मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ।
तो देखिए यहाँ पर हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छे से कुक हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा चुई है हमारा ये नाश्ता। तो ज़रूर से बनाइएगा, आप चाहें तो इसे फ्राई करके भी खा सकते हैं, लेकिन हमने इसे हेल्दी बनाने के लिए इस तरह से ही स्टीम करके रखा है ताकि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहे। फ्रेंड्स आई होप आपको हमारी आज की ये चटपटी और हेल्दी सी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में से शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye and take care and thanks for watching.